Hello friends, welcome to Sai coaching centre. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे क्लास नाइन्थ के चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जिसका नाम है हेरोन्स फॉर्मूला। जी हाँ, सबसे पहले जो चैप्टर का नेम है हमारा, इसको हम हीरो नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे हेरोन्स फॉर्मूला। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है चैप्टर, बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है। हेरोन्स जो थे ये एक फेमस बड़े ही मैथमेटिशियंस थे। इन्होंने एक मैथ को बहुत अच्छी स्टडी दी। वो क्या दी, चलिए बात करते हैं हम। You know very well, आप सभी जानते हैं, सपोज करो ये एक स्क्वायर है और ये एक रेक्टेंगुलर है। आप इजीली स्क्वायर और रेक्टेंगल का एरिया फाइंड आउट कर सकते हो। तो हेरन्स फॉर्मूला में क्या सबसे बड़ी डिसिमिलैरिटी है जो इस टॉपिक को एक अलग बनाती है, कैसे, चलिए स्टार्ट करते हैं एक बार। ये देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं किसी राइट एंगल ट्रायंगल की, एक मैंने राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया। अगर मैं बात करता हूं इस राइट एंगल ट्रायंगल की और मुझे इस राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकालना हो, तो मैं बड़े ही इजीली वे से इसका एरिया बाय फॉर्मूला निकाल सकता हूं, जो कि फॉर्मूला है half into base into height. But अगर मेरे पास कुछ इस टाइप का ट्रायंगल आ जाए तो मैं इस ट्रायंगल की एरिया को कैसे फाइंड आउट करूंगा। तो इस टाइप के ट्रायंगल के एरिया को फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले मुझे इस ट्रायंगल का सेमी पैरामीटर पता होना चाहिए। सो, अब यहां से आपकी इस चैप्टर की बिगिनिंग बहुत ही अच्छे तरीके से होने वाली है। आपको इस चैप्टर में सिर्फ टू फॉर्मूले ही ध्यान में रखने हैं। सबसे पहला सेमी पैरामीटर और दूसरा एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो इस टाइप के ट्रायंगल को फाइंड आउट करने के लिए first of all, first of all हमको सेमी पेरीमीटर मीटर को फाइंड आउट करना है। तो बच्चे जो सेमी पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है, सबसे पहले मैं सेमी पेरीमीटर को डिनोट करूंगा एस से, नोन एज सेमी पेरीमीटर, जिसका फॉर्मूला होगा, सपोज करो ट्रायंगल की थ्री साइड होती है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, कोई मर्जी मान लो, चाहे इसको ए मान लो, चाहे इसको बी मान लो, चाहे इसको क्या मान लो, सी मान लो। तो फॉर्मूला क्या हुआ, A plus B plus C by में टू। तो सबसे पहले हमारे पास सेमी पैरामीटर का फॉर्मूला आ गया A plus B plus C by में टू। तो इस टाइप के ट्रायंगल का एरिया को फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास हेरोन्स जी ने फॉर्मूला दिया। वो फॉर्मूला क्या था, बहुत ही इंटरेस्टिंग फॉर्मूला है। अगर आप बच्चे मुझे कहते हो कि सर इस फॉर्मूले का प्रूफ चाहिए हमें, तो कमेंट करके या मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर क्वारी अपनी डाल सकते हैं। मैं आपको इसका प्रूफ भी बताऊंगा कि कैसे हेरोन्स फॉर्मूला के एरिया का प्रूफ आया और कैसे सेमी पैरामीटर का प्रूफ आया। तो एरिया क्या होता है एक इस टाइप के ट्रायंगल का, semi perimeter bracket semi perimeter first side, semi perimeter minus second side and semi perimeter minus third side. तो बच्चे ये हुए हमारे दो फॉर्मूले। अगर आपने इन दो फॉर्मूलों को अच्छे तरीके से देख लिया, समझ लिया, तो आने वाले जितने भी क्वेश्चन हैं class ninth chapter twelve Heron's formula के, उसमें आप, मैं डैम श्योर कह रहा हूं, कोई भी एग्जाम हो जाए आपका, स्कूल में हो, क्लास में टेस्ट हो, हंड्रेड टेन परसेंट आपके फुल आउट ऑफ फुल इस चैप्टर में से मार्क्स आने वाले हैं। चलिए क्वेश्चन के थ्रू मैं इस सेमी पैरामीटर और एरिया को डिफाइन करता हूं और प्रूव करता हूं। चलिए हम देखते हैं। सो, सबसे पहले मैं एक क्वेश्चन लेता हूं। मेरे पास एक ट्रायंगल है, सपोज करो इस टाइप का मेरे पास क्या है, ट्रायंगल, और इस ट्रायंगल की मैं साइड्स को एक बार डिफाइन कर लेता हूं। ये 24 है, ये 32 है और एक ये क्या है 40। सो, मैं क्या मान लेता हूं, इस वाली साइड को मैं मान लेता हूं ए, और इस वाली साइड को मान लेता हूं बी, और इस वाली साइड को मान लेता हूं सी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे क्या निकालना है, इस ट्रायंगल का क्या? एरिया। एरिया को निकालने से पहले मुझको इस ट्रायंगल का सेमी पैरामीटर पता होना चाहिए। सेमी पैरामीटर पता होना चाहिए, which is denoted as S. So formula क्या है? A plus B plus C three side by में टू। तो थ्री साइड हमारी कौन सी कौन सी है? ए क्या है ट्वेंटी फोर, बी क्या है हमारी फोर्टी, प्लस सी क्या है हमारी थर्टी टू बाय में टू। सो सेमी पैरामीटर की वैल्यू जब हम इन तीन साइड्स को प्लस करेंगे तो वैल्यू जो होगी हमारी वो निकलेगी फोर्टी एट, जब हम डिवाइड करेंगे किससे? टू से। ठीक है, ये हमारी वैल्यू आ गई सेमी पेरीमीटर की। अब मुझे निकालना है एरिया। तो एरिया का फॉर्मूला है under root side minus A, side minus B and side minus C. तो बच्चे अगर आप बिगिनर हो तो सबसे पहले अगर आपकी बिल्कुल भी गलती ना हो, अगर आप थोड़े कह लो कि वीक हो, वैसे तो कोई वीक नहीं होता आज के टाइम में, सबका माइंड बिल्कुल इक्वल होता है, मैं इक्वल मानता हूं, चाहे मैथ की बात हो, चाहे साइंस की बात हो, चाहे फिजिक्स की बात हो। तो आप इन सम्स में क्या करें, इन सम्स में एक साइड में आप इस तरीके से कर सकते हैं ताकि आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट आए। S minus A, S minus B, S minus C, C. So A मेरे पास कितना है ट्वेंटी फोर, एस कितना है forty eight, forty eight minus twenty four, S कितना है मेरे पास फोर्टी एट, बी कितना है मेरे पास फोर्टी, एस कितना है फोर्टी एट, सी कितना है मेरे पास थर्टी टू। सो जब मैं फोर्टी में से ट्वेंटी फोर माइनस करूंगा तो मेरे पास कितना होगा ट्वेंटी फोर मीटर। हाँ, एक और बच्चे इसकी यूनिट्स लगाना ना भूलिए। फोर्टी माइनस कितना हुआ है मेरा eight metre and minus thirty two is sixteen metre. अब बच्चे आप इन तीन वैल्यूज को यहाँ पर पुट कर लीजिए। एरिया को मैं पुट करते निकालता हूँ। एस की वैल्यू मेरे पास कितनी थी फोर्टी एट, एस माइनस ए की वैल्यू कितनी है मेरे पास ट्वेंटी फोर, एस माइनस बी की वैल्यू कितनी है eight multiply S minus C की वैल्यू कितनी है बच्चों सिक्सटीन। तो अब मैं इसका जब मल्टीप्लाई करूंगा तो मल्टीप्लाई करा के मेरा जो आंसर आएगा जो मल्टीप्लाई करा के आंसर होगा वो होगा one four seven four three six. तो जब मैं इसका अंडर रूट फाइंड आउट करूंगा, अंडर रूट फाइंड आउट करके इस एरिया की जो वैल्यू निकलेगी वो निकलेगी 384 मीटर स्क्वायर। तो देखिए कैसे हमने इस टाइप के ट्रायंगल का एरिया निकाल लिया बाय Heron's फॉर्मूला। सो बच्चे जितना हो सके मेरे इस चैनल को शेयर करिए और मेरे इस वीडियो को शेयर करिए। अब आने वाली नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के एक्सरसाइज के सम्स होंगे, एग्जाम्पल्स होंगे और बेसिक कॉन्सेप्ट से बच्चों मैं आपको आसानी से करवाऊंगा। तो जितना ज़्यादा हो सके उतना शेयर करिए इस वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you so much.